प्रेके बाद स्वागत आपका रुख करेंगे जब कश्मीर का जमू में आर्मी बेस पर फाइरिंग हुई है सुझावा मिलिटरी बेस पर फाइरिंग हुई है बेस के बाहर से फाइरिंग की गई है आतंकियों की फाइरिंग में एक जवान शहीद हुआ है सुझावा बेस के एलाके में सर्च ओप्रेशन अब काफी तेज हो चुका है जमू में आर्बी बेस पर फाइरिंग गई को और मामला सामने आया है जहाँ पर सुझावा पूरी कोशिश आतंक पातियों की यहाँ पर देखी जा रही है बेस के बाहर से फाइरिंग की गई है और आतंकियों की फाइरिंग में एक जवान यहाँ पर शहीद हुए है सुझावा बेस के इलाके में सर्च ओपरेशन लगातार जारी है तस्वीरे सीधा आपके सामने है सुझावा मिलिटरी बेस पर फाइरिंग की गई है और आतंकियों ने एक बार फिर से यहाँ पर उस्ताखी करते हुए आतंकियों ने फिर यहाँ पर सेना के जवानों को नि सर्च ओपरेशन इसके बाद काफी तेज कर दिया गया है और लगातार सेना का सर्च ओपरेशन अब चलाया जा रहा है काफी तेज यह सर्च ओपरेशन हो चुका है विधान सबाचनाव नजदीक है और ऐसे में पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि यहाँ पर दहशत का जो है वो बना दिया जाए जिसके चलते लोग जो है इस चनाव में भागना ले पाएं मदान में भागना ले पाएं वो पूरी कोशिश लगातार की जा रही है एक एक कर यहाँ पर इनके इरादों को तवस्त जो है सेना बल द्वारा किया जा रहा है सो जावा मिलिटरी बे जाते लगातार नजर आ रहे हैं अधिक अपजेट के लिए हमारे सेयोगी अजे हमारे साथ जुड़ गए है अजे सुझावा बेस को निशाना बनाया है आतम क्योंने एक जवान शहीद हो गए है आ देखिए बिल्कुल जो ताजा जानकारी है उसके मताबिद जो जवान जख्मी हुए थे वो जो है जख्मों की तापना सहते हुए उनकी शहादत हुई है मगर अभी भी आपको बता दूं की ओपरेशन जो है वो लगातार यहां पे चल रहा है यह सो इलाका है इस पूरे इलाके में इस पर बैरिकेटिंग करके रखी गई है आप सामने अगर देखेंगे तो वो सेना की जो चोकिया है इन सभी चोकियों को जो है यहां पर जवानो सत्री था और उस सत्री पर जो है चानक से फारिंग की गई और फारिंग करके जो है उसको निशाना बनाया गया यह जो इलाका है इस इलाके के अगर बात की जाए तो यह इस इलाका जो है रियाशी राके से साथ जो है वो जुड़ा हुआ है ऐसे में कहीं न कहीं चुनोतिय इस तीज को लेकर कि आखिरकार या आतंगी यहां कहां से पहुंचे अगर इनोंने फारिंग की उसके बाद यह कहां गए इन सबी चीजों को लेकर जो है इस वक्त तलाशिय ब्यान चल रहा है लगातार पुलीस सेना से अरपियफ जो है वो यहां पर डटी हुई है मैं यहां स इसको सुनी सित क्या जा रहा है कि अगर कोई भी संदिक भी यहां पर हो आतंगी यहां चुपा हो तो उसको जल से जल मार गिराया जासा कि दरसल यह जो इलाका है सारा का सारा इलाका जो है वो शेहर के साथ सटा हुआ है ऐसे में इस सीज को लेकर इस सीज को लेकर कही ना कह तलाशे अब्यान चला हा है जिसमें भारतिय सेना जम्मकुष्मी पुलीस और से कहीं जो जवान है उनकी जो है वो तेनाती की गई है अस्थानी लोग आगर आप देखेंगे तो यहां पर उनको कहा गया है कि वो यहां से बाहर ना निकलें क्योंकि आज इस तरह की वाक्या यह जो आतंकी हैं अभी यहां पर चुपे हुए हो सकते हैं इस्थानी इस वक्त एक महिला है इस्थानी इन से बात करते हैं आप बताएंगे थोड़ा सा क्या हुआ करा हुआ एरिया हमारे बच्चे एक्चली स्कूल में है बट स्कूल एथारिटी से हमारी बात हुई है उन्होंने का कि बच्चे अंडर आमी के हैं बिल्कुल सेफ हैं घबराने की कोई बात नहीं है कितने वज़े आप यहां पहुंचे आपको कब इतला मिली पहुने 11 बज बच्चे एक पहुचा है इसके भीतर काफी स्कूल है पेरेंट्स जो हैं वो काफी परेशान है आपके बच्चे भी यहां पर पढ़ते हैं अब भी पहुंचे हैं सिद्रा से आते हैं ऐसे सुना न्यूज पर फिर हम होजग गई तो पा स्कूल अंदर बात हुई है नहीं न से बच्चे आपको बताओं कि बिल्कुल हमारा भी मकसद ये कि किसी तरह की भी पैनिक जो है वो लोग ना हो दरसल इस सेनिया ठेकाने जो के अंदर जो हैं वो स्कूल है उस स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं और पेरेंट्स जो हैं वो काफी निकल कर घरों से यहां पहुं यहां पे कोई परिशानी की वज़ा नहीं है क्योंकि अंदर जो लोग हैं वो पूरे तरीके से आस्सुरक्षित हैं आपको बतादूं की लगातार यहां पर जमुकुश्मी पुलीस के जवान सैना सीर पिएफ जो है वो लगातार डटी हुई है और इस चीज़ को सुनी चि है उस पे बिल्कुल शहर के बाहरी इलाके से सटा हुआ है तो ऐसे में कहीं न कहीं आज इंताएं जो हैं वो लोगों के लिए हैं मेरे साथ कुछ और परिजन हैं आप लोग से कहां से हैं क्या हुआ आप कैसे पहुंचे हैं हमने न्यूज में देखा है सर कि आर्मी स्कूल स कुछ भी पता नहीं चल रहा अंदर से सर आप बताएं कि क्या हुआ जी जाहिंद मिरनाम राकेश चोदरी मैं सानिक ओने डिफेंस को लोने साथ ही रहता हूं तो सुम्झवां मिल्टरी बेस एक बहुत स्ट्रॉंग बड़ा मिल्टरी बेस है पहले भी यहां इसके उपर ऐ जाते हैं जैसा ही यहां सुभा जवान प्रिटिकली इंजर था तो वो उसके बाद से फिर पैनिक हो गया फायर की आवाज आई तो तकरीबन सभी अलर्ट मोड पे है अभी तो बकी इसके बाद को क्या कहा गए है दिखो लोगों को सिर्फ ट्राफिक इन्होंने रेड्यूस सेफली ऐसा बताया गया है अब गलेगी तरी तरफ हैं कि बच्छें पूरे तरह से सुरक्षीत हैं होरा कि आपको बता दू कि जो सेना ठीकान सेना का ठीकाना है वहां पर लगातार इस वक्त अलाश यह व्यान जो है औस एक चल रहे geographार जो है यहां पर इस वक्त चाना है ह सेना का इस पर अगर आतंके अंदर गुष्पैट करने के में कामयाब हुए हैं तो उनको पहले मार गिरा जा सके हाला कि 12 बजे जब फारिंग हुई दो बुलिट शॉट जो है वो सुने गए जिसमें एक सेना का जवान जो है उनके जखमी होने की ख़बर थी उसके बाद किसी इन शुपे हुए आतंकियों का पता लगाया जा सके ठीक आजे वहीं अगर इसके लावा बात की जाये तो सुझावा मिलिटरी बेस पर अब जो अटैक हुआ है इससे पहले 2018 में यहाँ पर अटैक किया गया था जो कि काफी बड़ा अटैक माना गया था उस वक्त पिया पर तीन जो जवान थे वो शहीद हो गए थे उसके बाद अब जाकर इसको निशाना एक बर पिर से बनाया गया है तो यहाँ पर पूरी तरह से दहशत फैलाने का जो मकसद है उनका वो साफतोर पर देखा जा रहा है कि पहले सिर्फ वहीं पर गोली बारी हो रही थी लेकिन हातंकी चुपे हुए हैं तो इस सीज को सुनेशित क्या जाए कि किसी भी तरीके से आतंकी जो हैं यहाँ से भागने ना पाएं क्यूंकि हुआ क्या है दस बजे का वगत था दिन का उजाला था लोगूं के आवाजाही का थाूँकर काफी जादा होती है ऑई सेना के ई पास स्थानी लोग हो सकते हैं यहां स्कूल हैं अंदर फैमिलीज रहती हैं तो इसी चीज़ को लेकर कहीं न कहीं जो है उनको एलर्ट रहना पड़ता है जी कैज़े बहुत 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 शक्रिया आपका इंत्वाम जानकारियों के लिए बढ़ते आगे बात करेंगे राजस्तान के राजस्तान में